किसी राज्य में नीलकमल नाम का राजा राज्य किया करता था। राजा को अपने तीन बेटों में से राज्य का उत्तराधिकारी चुनना था। एक दिन राजा ने तीनों बेटों को अपने पास बुलाकर उनसे एक ही सवाल पूछा, अगर तुम लोगों के सामने एक गुनहगार खड़ा हो तो तुम उसका क्या करोगे? पहला बेटा, अपराधी को सजा दी जानी चाहिए। दूसरा बेटा, काल कोठरी में बंद कर देना चाहिए। तीसरा बेटा, पहले सच्चाई का पता लगाना चाहिए। उसने कहानी सुनाई कि एक राजा के तोते ने अपने घर जाने की आज्ञा मांगी। वापसी में वो राजा के लिए अमृत फल ला रहा था कि तभी एक सांप ने उसे जूठा कर दिया और उसमें जहर भर गया। राजा को देने से पहले वो फल कुत्ते को खिलाया गया और वो मर गया। राजा ने सच्चाई जाने बिना उस तोते का सर कलम कर दिया। बाद में उसे तोते की बेगुनाही का पता चला और वो बहुत पछताया।